शिकायतें ऐसी मिल रही हैं कि जो हमारे गली मतलब वंचित और गरीब हिंदू परिवार के लोग हैं तो उनको आ, उनके घर में जा मतलब जा करके ईसाई मिशनरी लोग जो हमारे धर्म के बैनर हैं जो पोस्टर हैं जो हमारे प्रभु राम हैं शंकर जी की तो वो सब ले जाकर के फेंकवाते हैं। हमें आपत्ति इस बात से है और उनको अपने चर्च के अंदर भला बुरा कहते हैं।
ईसाई लोग जानबूझकर दूसरों का धर्म परिवर्तन करते हैं और जबरन लोगों का धर्म परिवर्तन किया जाता है। चर्च के अंदर नाबालिग लोग भी जाते हैं, बच्चे जाते हैं, बच्चियाँ जाते हैं, उनका भी धर्म परिवर्तन किया जाता है। अगर तुम धर्म परिवर्तन करना चाहते हो तो इसके लिए एक प्रोसेस है, कम से कम नाबालिग लोगों का तो धर्म परिवर्तन मत करो। ये मेरा नहीं कहना है, ये कहना है एक हिंदू धर्म के एक व्यक्ति का, और जिसे ये लगता है कि हिंदू लोगों को पकड़कर उनका जबरन धर्म परिवर्तन किया जाता है, उन्हें ईसाई बना दिया जाता है। और उनका ये भी कहना है कि हम किसी के भी धार्मिक स्थानों पर जाकर किसी का नुकसान नहीं करते, ये हमारी परंपरा है। वो कैसी परंपरा है हम उसको बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं और हम कामों को देखते भी हैं कि आप लोग चर्चेस के अंदर जाकर क्या करते हो, विश्वासियों के साथ क्या करते हो, हम बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, बट हम प्यार करते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ, तो प्लीज़ पूरा इस वीडियो को देखिएगा एंड इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि इन दिनों में काफ़ी चैनल की रीच डाउन है और वीडियोज लोगों के पास में नहीं पहुंच पा रहे हैं। और मैं चाहता हूं कि लोग देखें और इस वीडियो के बारे में लोग जानें कि क्या आज मसीह लोगों के विरुद्ध में क्या बातें चल रही हैं। सो प्लीज़ आप लोग पहले इस वीडियो को देखिए, फिर आगे हम बात करते हैं।
अध्यक्ष हैं। अच्छा जिला अध्यक्ष, ये बताइए कि ऐसी परिस्थितियां क्यों बन रही हैं? पांचवी बार एक ही चर्च में ऐसा हुआ, जिला प्रशासन और पुलिस का खुफिया जो है वो बिल्कुल सुस्त सुस्त पड़ी हुई है।
हाँ, इसकी जानकारी बार बार दी जा रही है और शिकायतें ऐसी मिल रही हैं कि जो हमारे गली मतलब वंचित और गरीब हिंदू परिवार के लोग हैं तो उनको आ, उनके घर में जा मतलब जा करके ईसाई मिशनरी लोग जो हमारे धर्म के बैनर हैं जो पोस्टर हैं जो हमारे प्रभु राम हैं शंकर जी की तो वो सब ले जाकर के फेंकवाते हैं। हमें आपत्ति इस बात से है और उनको अपने चर्च के अंदर भला बुरा कहते हैं। और इसके बाद जो उस दिन हम लोग गए तो हम क्षेत्र के लोगों ने भी बताया कि वहाँ पर कुछ ऐसे बच्चे थे जो नाबालिग हैं। यदि आप धर्म परिवर्तित कर रहे हैं तो एक जो बालिग व्यक्ति है उसको भी तो एक विधिक कार्रवाई के तरीके तरफ से मतलब धर्म बदलने का अधिकार है, लेकिन जो नाबालिग हैं कम से कम नाबालिगों की संख्या उस दिन दस थी वहाँ।
धर्म परिवर्तन पे कहीं रोक तो नहीं है, जबरन धर्म परिवर्तन पे रोक है। हो सकता है कि अंदर जो बैठे हों वो लोग धर्म परिवर्तन करना चाहते हो।
नहीं, यदि कोई नाबालिग व्यक्ति है और उसको लालच आदि देकर के मतलब बुलाया जा रहा है, नहीं, यदि नाबालिग है तो आप उसके लिए ये मतलब क्या कहेंगे, क्या इसके लिए मतलब नियम है?
ऐसा किसी ने बोला वहां पे?
भाई नाबालिग को दूसरी चीज़ ये है कि वहाँ पर लालच दे करके क्या धर्म परिवर्तन कराना मतलब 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 उचित है?
आपने किसी से बात करी या पुलिस ने किसी बताया होगा?
नहीं, लगातार लोग बता रहे हैं, लगातार लोग।
क्या बता रहे हैं लोग लगातार जो है बार बार इस मुद्दे को उठा रहे हैं, लेकिन जिला प्रशासन और पुलिस के कान में जू नहीं रेंगती क्या? बिल्कुल सुस्त पड़े हुए हैं।
अब यह उनका विषय है। और उस दिन क्या हुआ कि इतना लोग परेशान हो गए कि वहाँ ताला लगा दिया क्षेत्र के लोगों ने और बड़ी संख्या थी, तो हमारे विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल के लोग ने मतलब जा करके पूरी व्यवस्था को संभाला। और आ, हम लोग तो
अच्छा, आरोप लग रहा है कि आरोप आप लोगों ने व्यवस्था नहीं, हंगामा किया, व्यवस्था संभाला कहाँ से आप?
नहीं, इतने संख्या थे और एक भी उस चर्च का वृक्ष और पुष्प तक नहीं टूटा। यह हमारी परंपरा है, हम किसी का नुकसान करते ही नहीं।
तो देखा दोस्तों आप लोगों ने कि ये जो भाई है, देखो मैं आपको बता दूं कि हम कभी भी ऐसे भाई लोगों से नफरत नहीं करते, क्योंकि ये लोग सच्चाई को नहीं जानते, ये संसार की बातों को जानते हैं और हम बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि संसार किसके वश में है। तो ऐसे लोगों से हम बहुत अच्छे तरीके से प्यार करते हैं और ऐसे लोगों के लिए प्रार्थनाएं करते हैं ताकि परमेश्वर इन्हें भी सच्चाई जानने का अवसर दे, ये लोग भी सच्चाई जान सकें। और जैसा कि इस भाई का कहना था कि चर्च में हम गए और वहाँ पर जाकर हमने देखा कि वहाँ पे बहुत से लोग थे, उनके अंदर नाबालिग लोग भी थे और ये लोग क्या करते हैं, जबरन लोगों का धर्म परिवर्तन करते हैं। कहना है कि अगर तुम लोगों का धर्म परिवर्तन करते हो तो कानूनन तौर पे करो, बट जबरन मत करो। सो पहले तो आप लोगों को ये बात बताना चाहता हूँ कि चर्च के अंदर किसी का धर्म परिवर्तन किया ही नहीं जाता। रही बात जबरन की, तो ये बात तो जब धर्म परिवर्तन किया ही नहीं जाता तो फिर जबरदस्ती कैसे किया जाता है। मैं उन भाई बहनों को बहुत अच्छे तरीके से बात कहना चाहता हूं कि अगर आप लोगों को लगता है कि चर्च के अंदर धर्म परिवर्तन किया जाता है, सो आप लोग चर्च के अंदर जाइए, चुपचाप जाकर बैठिए, चुपचाप, किसी को पता मत चलने दीजिए कि आप एक विश्वासी हैं या फिर कोई और हैं, किसी को पता मत चलने दीजिए। आप वहाँ पे जाइए और आप वहाँ पर बैठिए और आप सुनिए कि वहाँ की शिक्षाएं क्या हैं। आप सुनिए वहाँ की क्या शिक्षाएं हैं। क्या आपको वहाँ पे धर्म परिवर्तन करने के लिए उकसाया जाता है? क्या किसी अन्य देवी देवता की जो उनका जो हिंदू धर्म के देवी देवता है, जैसा कि ये भाई बोल रहा था कि हमारे देवी देवताओं की वहाँ पे मजाक भी बढ़ाई जाती है, उनकी तस्वीरें फिका दी जाती हैं, तो इनका ये कहना है। बट भाई चर्च के अंदर तो खुद yeshu masih की तस्वीर नहीं रखते हैं लोग, तो आपके देवी देवताओं से मतलब हम क्यों नफरत करेंगे भाई, हम क्यों नफरत करेंगे? और क्यों मतलब चर्च से, चर्च के अंदर दूसरे देवी देवताओं की फोटो को मंगाएंगे, फिर उनको फिकाएंगे? कहाँ तक की कैसी ये बात है जो कि जिसका कोई तर्क ही नहीं निकल पा रहा है, जिसका कोई तर्क ही नहीं निकल पा रहा है। तो चर्च के अंदर की शिक्षा है वो आप जब चर्च के अंदर जाकर बैठोगे, सुनोगे, क्योंकि आपको वहां पे कोई नहीं पूछेगा, कोई नहीं पूछेगा कि आप कौन हो, कौन से धर्म के हो, कौन सी जात के हो, क्योंकि ऐसा धर्म जात चर्च के अंदर नहीं चलता है। वो चर्च के अंदर बाहर बाहर ये बातें चलती हैं, चर्च के अंदर ये बातें नहीं चलती। चर्च के अंदर तो सारे धर्म के लोगों को एक नज़र से देखा जाता है, उनसे प्यार किया जाता है, उन्हें परमेश्वर का मार्ग सिखाया जाता है, उन्हें दिखाया जाता है, उन्हें बताया जाता है कि प्रभु yeshu masih ने आपके लिए क्रूस पे अपने आप को दिया है, अगर तुम विश्वास करोगे तो तुम उद्धार पाओगे। एक चर्च के अंदर सिखाया जाता है, भली बातें सिखाई जाती है, दूसरों के लिए अच्छा सिखाया जाता है, प्यार करना सिखाया जाता है, नफरत नहीं सिखाई जाती, लड़ाई झगड़ा नहीं सिखाया जाता, प्यार करना वो सिखाते हैं। तो आप लोग चर्च के अंदर जाइए, क्योंकि ऐसा कभी भी किसी चर्च के अंदर नहीं हुआ है और कोई आपको ऐसी रिपोर्ट नहीं मिलेगी जहाँ पर ये लिखा हो कि यहाँ पर हिंदू देवी देवताओं की फ़ोटो फेंक दी, ये कर दिया, अपमान किया गया। कहने को हज़ार बातें हैं, कुछ भी बंदा कह सकता है, लेकिन ये बात किसी ने प्रूफ नहीं की। प्रूफ तब होता है जब कोई बोलेगा, क्योंकि ऐसा काम होता ही नहीं है। तो बस इतना ही कहना चाहता था। आशा है कि आप लोगों को ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा एंड इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हम मिलते हैं किसी और वीडियो में। प्रभु आप सभी को बहुत आशीष दे। जय मसीह की। एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और बता दूं, ये वीडियो बनाने का मकसद किसी धर्म जात को ठेस पहुंचाना नहीं है, परंतु सच्चाई लोगों को बताना है। तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिए। जय मसीह।